साउधनी से सुनना कथा आपकी और हमारी जिंदगी की सार्थक तक को सिद्ध करने वाली कथा आज अंजाब की पवित्र भूमी अगर प्रसंग निकला है तो इसको आप अगर सुनेंगे तो आपका जीवन सार्थक होता शीव जी को पांच तरह से जल चड़ाने का तरीका है जैसे पंच्यामरत होता है दू दही सब पंच्यामरत के अंतर गताते हैं उसी तरह शंतर जी को पांच तरह से जल चड़ाने का क्रम बढ़ने किया गया अब उसको समझेंगे बहुत साउधनी से समझिया का पहला जल कि दूसरा, जहां से पानीबह कर जाता ह। जहां से जल बह वह कर जा रहा है…। जल उत्तर में जा रहा है। आण दक्षिन में खड़े होंगे और दक्षिन में खड़ेंगे, और शिव जी को जल समरप च determination करेंगे। यह रोग मुक्ति करने वाला है और हमरे रोग पर हमें विजय प्रदान करने वाला है यह जल चड़ाने का तो एक सीधे मंदिर में गए लोटा बरकर जल उठाया शिव जी को चड़ा दिया दूसरा जल जहां से पानी बहता है शिव जी का चड़ा हुआ जल जहां से बह कर जा तक लेकर जाना और शंकर भगवान के शिव लिंग पर पून जल समर्पित करना यह तीसरा तरीका यह कारिश सिध्धात है हम जब किसी से आसना लगाकर परमात्मा से विंती करते हैं तो वह भिंती करने का तरीका तीसरा चौथा शिव जी पे चड़ा हुआ जल पाच ज़ल कि में अगर हमने उसको इसमर्ण में रख लिया तो वानिकारी की सिद्धा को सिद्ध कर देता हुआ हमें सबलता की चल जाता हुआ है सीधे जल चड़ाना दक्षिन में बेटकर उत्तर की और मूं करकर जल चड़ाना आशोक सुंदरी से लेकर शिवलिंग तक जल चड़ाना कुछा पाँच इस थान पर गणेश आशोकसुंदरी जला दहारी शिवलिंग पर जल चड़ाना पाँच इस थान पर ऑर पाचवा जल समर्पित कर देता है पाचवा फ्र नंबर येwater במटस्वा पाचवा अनमर का जला धारी में जल समर्पित करकर उसी जल को बचा कर अशोक सुंदरी वाली जगा पर थोड़ा सा चड़ा कर उसी में से जल शिविलिंग पजब हम समर्पित करके